तो इसमें सबसे पहलें क्या देखेंगे? D words D words First P-E-O-P-L-E People People यानि लोग Two C-U-R-E-S Cures Cures यानि इलाज जो इलाज करते हैं डोक्टर्स वो इलाज Third D-O-C-T-O-R Doctor डोक्टर्स यानि की जो डोक्टर्स होते हैं वो Doctors Four P-O-L-I-C-E-M-A-N Polisemen पोलिस यानि की जो चोरों को पकड़ते हैं वो Polisemen Five C-A-T-C-H-E-S Catches Catches यानि पकड़ना Six T-H-I-E-V-E-S Thieves Thieves यानि चोर Seven F-O-L-L-O-W Follow Follow यानि अनुसराण करना Eight L-A-W Low Low यानि की कानून या तो फिर नियम Nine T-A-I-L-O-R Taylor Taylor यानि की दरजी Ten S-T-I-T-C-H-E-S Stitches Stitches यानि की दाका करना या तो फिर सिलना Eleven C-L-O-T-H-E-S Clothes Clothes यानि की कपड़े जो हम पहनते हैं वो कपड़े Twelve P-O-S-T-M-A-N Postman Postman यानि की दाक्या जो हमें घर पे लेटर्स पहुचाते हैं वो Postman Thirteen D-E-L-I-V-E-R-S Delivers Delivers यानि की पहुचाना Fifteen B-A-R-B-E-R Barber Barber यानि की नाई जो हमारे हेर कट करता है वो Barber Sixteen C-O-B-B-L-E-R Cobler Cobler यानि की मोची जो हमारे जूते बनाते है वो Seventeen M-E-N-D-S Mends Mends यानि की रफू करना या तो फिर बनाना Eighteen S-H-O-E-S Shooz Shooz यानि की जूते Nineteen G-A-R-B-A-G-E Garbage Garbage यानि की कुडा या तो फिर कच्रा Twenty C-O-L-L-E-C-T-S Collects Collects यानि की एकत्रा करना Twenty One N-E-I-G-H-B-O-U-R-H-O-O-D Neighborhood Neighborhood यानि की अडोस पडोस Twenty Two C-L-E-A-N Clean Clean यानि की स्वच रखना या तो फिर साफ करना Twenty Three W-A-T-C-H-M-A-N Watchmen Watchmen यानि की चोकिदार जो चोकिदार ही करता है वो चोकिदार Twenty Four G-U-A-R-B-S Guards Guards यानि की रखवाली करना यानि की जो हमारे घर की रखवाली करता है वो Guard Twenty Five C-O-L-O-N-Y Colony Colony यानि की बस्ती Twenty Twenty Six C-O-M-F-O-R-T-A-B-L-E Comfortable Comfortable यानि की आराम दायक Twenty Seven R-E-S-P-E-C-T Respect Respect यानि की आदर करना या तो फिर सम्मान करना Now, let's repeat again People Cures Doctor Policeman Catches Thieves Follow Law Tailor Stitches Clothes Postman Postman Delivers Letters Barber Cobbler Mands Shoes Garbage Collects Neighborhood Clean Watchmen Guards Colony Comfortable Respect Now, we learn lesson Helpers in our neighborhood मतलब जो हमारे अरोस परोस में जो हमारे हलपर से हम उसके बार में पढ़ेंगे Do you know, do you know, remember, look at the pictures, you meet these two people daily, can you name them? देखो, यहाँ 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 और यहाँ बीर है, यहाँ यह बोस में हमें यहाँ लिक्ने हैं? M, I, L, K, M, A, N Milkman फिर यह कौन है? Teacher तो यहाँ पे हम लिखेंगे Teacher T, E, A, C, H, E, R Teacher तो इन दोनों को हम हर रोज मिलते हैं है ना? Yes People who help us लोग जो हमें हर रोज help करते हैं In our daily life हमारे रोज बरोज के जीवन में There are many people who help us तो यहाँ पे ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो हमें help करते हैं Some of them are तो इसमें से कुछ हमें यहाँ पे दिये है जिसके बारे में हमें पढ़ना है Do you know? Doctor's Day is celebrated on July 1 मतलब जो Doctor's Day है वो हम कब celebrate करते हैं? 1st July को यह किसका पिक्चर है? Yes, Doctor का वो हमारा इलाज करते हैं फिर यह किसका पिक्चर है? Yes, पॉलिसमें का A policeman catches thieves जो पॉलिसमें है वो किसको पकड़ते हैं? चोरों को पकड़ते हैं He makes sure that people follow the law और वो इस बात का भी खयाल रखते हैं कि जो लोग हैं वो नियमों का पालन करें फिर यह किसका पिक्चर है यहाँ पे? Yes, Taylor Taylor यानि की दरजी और Taylor stitches clothes for us जो यह Taylor है वो हमारे लिए कपड़े बना जाएं यानि की कपड़े सिलता हैं तो आज हमने किसके बारे में बढ़ा था? डोक्टर, पॉलिसमें और टेलर तो डोक्टर है वो क्या करते है? हमारा इलाज करते है और पॉलिसमें चोरों को पकड़ते है और नियमों का लोगों से पालन करवाते है टेलर, टेलर क्या करता है हमारे लिए? Yes, हमारे लिए कपड़े बनाता है यानि की कपड़े सिलता है तो ये सबी जो हमारे हेलपर्स है वो हमें किसी ना किसी तरीके से हेलप करते है